Okay students, exercise 1.1 question number 3 part number 6 मैंने यहाँ लिख दिया। पार्ट नंबर 5 अपने होमवर्क में करके मुझे दिखाना है कि आप कैसे इसको कर पाते हैं। सेम वही मेथड है। अब ज़रा मैं जल्दी से आपको दोबारा से बताऊंगा तो आपको अब तक तो ये रट जाना चाहिए मेथड। सबसे पहले आपने लेफ्ट साइड पे देखना है जो एक्स स्क्वायर है कि पहले तो देखना है क्वाड्रेटिक फॉर्म है कि नहीं, ऑफ कोर्स है। तो फिर आपने देखना है कि जो कंप्लीट स्क्वायर है, यानी कि ये जो एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर वाली वैल्यू, उसके साथ कोई ऐसा नंबर तो नहीं है जो कि कंप्लीट स्क्वायर ना हो। ऑफ कोर्स नहीं है तो आप डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस पार्ट में हम डिवाइड नहीं करेंगे, हम simply x square minus two x लिखेंगे और वन नाइन्टी फाइव जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको हम राइट साइड पे ट्रांसफ़र करेंगे, ये प्लस वन नाइन्टी फाइव हो जाएगी। और अब स्क्वायर का वो जो मेथड है वो अप्लाई करने लगे हैं। पहली वैल्यू को हम कहते होते हैं एक्स स्क्वायर, फिर चूँकि यहाँ पे माइनस है तो मैं माइनस लिखूँगा, फिर मुझे टू लिखना है into a, of course first value हर दफ़ा ए ही होगी, बी एबसेंट है उसको ऐसे ही रहने दें, प्लस बी स्क्वायर भी होगा क्योंकि वो फार्मूला कंप्लीट करेंगे तो बी स्क्वायर भी तो आएगा ना। अब चूँकि आपने स्क्वायर को कंप्लीट करते हुए एक, एक न्यू वैल्यू हमारे पास आई है जो क्वेश्चन में नहीं थी, तो आपको दोनों साइड पे इसको ऐड करना है। फिर वही प्रॉब्लम कि हम ये जो तीनों ब्रैकेट्स लगाई हैं, इन ब्रैकेट्स में बी की जगह क्या आएगा, बहुत आसान है, बहुत आसान है इसको फाइंड करना। ये मैं रफ में इसको फाइंड करने लगूँ, आप मिडल वाली वैल्यू को पिक करेंगे एक्स के बिना और साइन भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो सिर्फ फिर ये टू रह जाएगा, यानी कि इसके वेरिएबल को अपने साथ में लिखना है। ये मैंने टू लिख दिया, इसको अपने अकॉर्डिंग टू मेथड आप वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अब टू और टू कैंसिल हो रहे हैं तो आंसर वन आ रहा है और स्टूडेंट्स यही हमारा बी होगा। तो आपने तीनों ब्रैकेट्स में वन को यूज़ करना है, तो ये आपने वन को यूज़ कर दिया। अब इसको कंप्लीट स्क्वायर करें तो ये बना x minus one whole square. हमेशा फर्स्ट वाली वैल्यू और थर्ड वाली वैल्यू जिनके ऊपर स्क्वायर्स होंगे उस वैल्यू को आपने कंप्लीट स्क्वायर में आपने लिखना होगा। और वेरीफाई करने के लिए कि आप ठीक आ रहे हैं, आपका बी वैल्यू ठीक आई है, तो आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करें और ये ऊपर वाला आंसर आना चाहिए। तो ऑफकोर्स आप देख रहे होंगे minus two into x into one multiply करें तो माइनस टू एक्स आता है, तो इसका मतलब है कि मैंने जो बी फाइंड किया हुआ है बिल्कुल करेक्ट है। अगर ना आया तो इसका मतलब है मैंने कुछ गड़बड़ की है और मैं इसको दोबारा चेक करूँगा। One square equals to one, x minus one whole square, one ninety five plus one one ninety six. Again अब taking under root on both sides हो जाएगा ताकि मैं इसको इंडिपेंडेंट कर सकूँ स्क्वायर से। तो जब मैं इसका स्क्वायर और अंडर रूट फाइंड करता हूँ तो फिर स्क्वायर अंडर रूट कैंसिल हो जाते हैं, मेरे पास x माइनस वन आ जाता है और राइट साइड पे प्लस माइनस फोर्टीन कैलकुलेटर से इसको चेक कर लीजिएगा। अब इसको सॉल्व करना आसान है, लेकिन चूँकि फोर्टीन की दो वैल्यूज़ हैं, दो साइंस हैं, तो मैं इनको सेपरेटली सॉल्व करूँगा। X माइनस वन को मैं फर्स्ट टाइम प्लस फोर्टीन के इक्वल करूँगा और second time x minus one को माइनस फोर्टीन के इक्वल करता हूँ मैं। फिर x is equal to fourteen minus one right side पे transfer will be equals to one plus one, so x is equal to fifteen, while on the other hand minus 14 minus 1 transfer to right side plus 1, so x is equal to minus 13. तो ये स्टूडेंट्स मेरे सोल्यूशन सेट्स आ गए हैं, एक 15 है और दूसरा माइनस थर्टीन। आप पहले माइनस थर्टीन भी लिख सकते हैं, ये आंसर है, इसको आप चेक कर लीजिएगा और इसको नोट भी कर लीजिएगा।